आज एक बढ़िया सी रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो काफ़ी healthy है, टेस्टी है, काफ़ी सारी वेजीज का हमने इसमें इस्तेमाल किया है। उसी के साथ एक प्यारा सा मसाला डालेंगे और साथ ही जवार का आटा और चावल के आटे का इस्तेमाल किया है इस रेसिपी को बनाने के लिए। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और एक साथ में बढ़िया सी चटनी भी बनाएँगे एकदम डिफरेंट सी। तो वीडियो को पूरा देखिए, पसंद आए तो शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और ये इतने यम्मी टेस्टी है कि आप अपने न्यू ईयर पार्टी में इसको इंजॉय कर सकते हो। तो दो तरीके से मैं आपको बताऊँगी इस रेसिपी को आप कैसे बना सकते हो। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस पार्टी प्लेटर को। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच ऑयल गर्म होने रखा था, इसमें डाल दिया जीरा, साथ ही दो हरी मिर्ची बारीक कटी हुई। आ, हरी मिर्ची आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। कुछ कड़ी पत्ते बारीक कटे हुए इसमें मैं डाल दूँगी, बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आता है। और साथ ही हरी लहसुन, तो हरी लहसुन का सीज़न चल रहा है तो मैं इसका इस्तेमाल अपनी रेसिपी में अक्सर करती हूँ। तो हरी लहसुन को ना थोड़ा सा आधा मिनट पकाने के बाद इसमें कुछ पुदीने की पत्तियाँ बारीक कटी हुई, लगभग वन फोर्थ कप जितनी पुदीना फ्रेश पड़ा था मेरे पास, तो मैंने इसमें डाल दिया। बहुत ही फ्रेश सा फ्लेवर आता है। साथ ही हरे मटर फ्रेश वाले और साथ ही ये बीन्स हैं बारीक कटी हुई। तो जो वेजीज आपके पास अवेलेबल हो आप इसमें डाल सकते हो। लौकी मैंने यहाँ पे काफ़ी सारी ग्रेट की हुई डाली और साथ ही गाजर डाल दूँगी ग्रेट की हुई। और इन सब्जियों को ना बहुत अच्छे से इसे मिक्सअप कर लेंगे। हमें ना एक मिनट ही जस्ट इसे पकाना है, मतलब कच्चा पक्का रखना है, थोड़ा सा जस्ट पकाना है हमें मतलब इसे। और इसमें ना नमक डाल देंगे ताकि जल्दी से वेजीज जो है हमारी पक जाए। तो मैं इसमें ना नमक ऐड कर लेती हूँ। अच्छे से वेजीज को मिक्सअप करने के बाद थोड़ा सा नमक डाल देंगे और साथ ही हल्दी वन फोर टीस्पून जितनी, और अच्छे से वापस से इसको मिक्सअप कर लेंगे। या मेरे पास ना फ्रोज़न वाले स्वीट कॉर्न पड़े थे तो थोड़े से ये भी मैं इसमें डाल दूँगी और अच्छी तरह से इसको मिक्सअप कर लूँगी। और एक बढ़िया सा मसाला इसमें डालेंगे हैं, वो है तंदूरी मसाला, जिसकी रेसिपी ऑलरेडी मैंने आप सबके साथ शेयर की है। तो एक चम्मच भरा हुआ तंदूरी मसाला डाल दिया, इससे फ्लेवर ना एकदम नेक्स्ट लेवल का हो जाता है। अब इसके बाद इसमें डाल देंगे दो कप पानी। तो सब्जियों को मैंने आधा पका लिया था, अब पानी डाल दूँगी इसमें मैं। अब पानी डालने के बाद ना एक सब्ज़ी इसमें मैं और ऐड कर रही हूँ, वो है पालक। तो थोड़ी सी पालक बारीक कटी हुई, क्योंकि पालक को मुझे ज़्यादा पकाना नहीं था, तो पानी डालने के बाद मैंने पालक को ऐड किया है। अब इसमें डालेंगे, जैसे उबाल आने लग जाए ना पानी में, आधा कप ज्वार का आटा और एक कप चावल का आटा। तो कप जो कटोरी मैंने उठाई है ना उसी से ही मैंने पानी डाला था, दो कप जितना पानी डाला था, मतलब दो कटोरी। और उसके बाद आधा कप ज्वार का आटा और एक कप चावल का आटा। तो थोड़ा थोड़ा करके इसे मिलाते जाना है और अच्छे से ना इसको धीमी आंच पे पकाना है हमें, जब तक कि अच्छे से डो की तरह नहीं बन जाता है। तो चावल का आटा जल्दी से फूलने लग जाता है, तो आराम आराम से आप इसको अच्छे से मिक्स करते जाइएगा और इस तरह से ये डो बन जाएगा। पूरा पानी ये जो आटे है ना एब्जॉर्ब कर लेंगे। बस ये डो की तरह जैसी बन जाए ना तो गैस को कर लीजिएगा ऑफ। मेरा डो देखिए बनकर बिल्कुल तैयार है। इसको ना एक थाली में शिफ्ट कर लेते हैं और थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं ताकि हम इसको ना हाथ लगा सकें। तो ये हाथ लगाने लायक थोड़ा सा ठंडा हो चुका है। नमक मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था, आप चख के ज़रूर देखिएगा, ऐसे नहीं कि फीका बना ले नाश्ता।
हाथों पर ना थोड़ा सा मैं ऑयल अप्लाई कर रही हूँ और इसकी ना बढ़िया से कटलेट्स हम तैयार करेंगे। तो कोई भी शेप की आप टिक्कियाँ ये बना सकते हो। मैं इस तरह से रेक्टेंगल शेप दे रही हूँ इसको और चाहे तो आप इसी के ना ऐसे गोल बना के और इसका मेदू वड़े की शेप में भी आप इसको बना सकते हो। तो इसको ना मैं दो तरीके से आपको बताऊँगी कि आपको कैसे बनाना है। एक तो मैं शैलो फ्राई करूँगी और एक को ना मैं बढ़िया से तवे पे आपको सेक के दिखाऊँगी। दोनों का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो चलिए यहाँ पे जैसे मेरा ऑयल गर्म हो चुका है तो मीडियम टू लो करते हुए मैं इसको सेक लूँगी अल्टाते पलटाते हुए। बहुत ही मस्त लगते हैं खाने में, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अल्टाते पलटाते हुए जैसे ये गोल्डन से हो जाए ना, बस आप इनको निकाल लीजिएगा। तो ये ना आप न्यू ईयर पार्टी पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत बहुत ज़्यादा हेल्दी सा ऑप्शन है ये। बिना आलू, बिना ब्रेड और कोई अनहेल्दी चीज़ हमने इसमें बिल्कुल भी ऐड नहीं की है। तो ये आपको रेसिपी कैसे लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट में यमी ज़रूर टाइप कीजिएगा और कौन सी सिटी से मेरा वीडियो देख रही हो ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो नेक्स्ट मेथड के लिए ना मैंने नॉन स्टिक पैन मतलब नॉन स्टिक तवे को थोड़ा सा ग्रीस कर लिया है। तवा लें या पैन उठाएँ और उस पर ना इस तरह से टिक्कियों को ना थोड़ा सा फ्लैट करते हुए पतले ना ऐसे लगे कि छोटे छोटे से पराठे हों जैसे। ये ना बच्चों को भी बहुत पसंद आएँगे, जैसे कि आपको नाश्ते पे बनाना हो या शाम के Snacks के लिए ऐसे छोटे छोटे से पराठे की तरह भी आप इनको बना सकते हो, अगर आप शैलो फ्राई करना नहीं पसंद कर रहे हो तो ये भी काफ़ी ज़्यादा हेल्दी ऑप्शन हो जाता है। इनको बस अल्टाते पलटाते हुए आप धीमी आंच पे सेक लें, ज़रा सा ऑयल मैंने लगाया है इनको और ये देखिए बढ़िया से छोटे छोटे से ये पराठे जो है ना टिक्कियाँ बनकर तैयार है। अब यहाँ पे एक चटनी बना लेंगे, उसके लिए मैंने धनिया उठा लिया, उसमें प्याज डाल दूँगी, हरी मिर्ची मैं दो डाल रही हूँ, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप हरी मिर्ची ऐड कीजिए, कुछ पुदीने की पत्तियाँ फ्रेश वाली एकदम, और साथ ही हरी लहसुन का फ्लेवर मैं इसको दे रही हूँ चटनी को। आप चाहे तो सूखी लहसुन डाल सकते हो, अगर हरी लहसुन अवेलेबल ना हो तो सूखी लहसुन आप चार पांच कली डाल सकते हो, या जीरा और अदरक डाल देंगे। साथ ही आज ना मेरे पास नींबू नहीं था, ख़त्म था, तो मैंने क्या किया, चाट मसाला और आमचूर उठा लिया है थोड़ा थोड़ा, ये मैं इसमें खट्टेपन के लिए डाल दूंगी। और साथ ही यहाँ पे मेरे पास नींबू नमकीन पड़ा था जो बच्चों को बहुत पसंद आता है, तो ये भी थोड़ा सा डाल दूंगी और नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। और ये नमकीन डाल के ना इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना एकदम अच्छे से थिकनेस आ जाती है चटनी में नमकीन अगर डालते हैं तो। आपको ये रेसिपी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ इस रेसिपी को शेयर कर सकते हैं।
मेरा नाश्ता बनकर बिल्कुल तैयार है। इसको आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको बेहद पसंद आएगा। एज अ पार्टी प्लेटर और ऐसे ही नॉर्मली आप घर पे बना सकते हो। बच्चों को खिलाइएगा, एकदम हेल्दी सा टेस्टी सा नाश्ता है। वीडियो कैसा लगा आपको, पसंद आया तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करें। पेज पर नए तो पेज को फॉलो ज़रूर करें और कौन सी सिटी से मेरा वीडियो देख रहे हो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। Thanks for watching. जय श्री गणेश, वाहेगुरु जी।